नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे swing trading के लिए कि किन स्टॉकों के अंदर आप अगले वीक के अंदर अपनी वॉच लिस्ट के अंदर इन्हें ऐड कर सकते हैं और अगर यहाँ से आपको खरीदारी का मौका मिलता है तो आप इनके अंदर एक अच्छा खासा profit कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन के मकसद से बनाई जा रही है। आप ये समझें कि आपको सिर्फ एक हेल्प मिल रही है कि आपको अपनी जो रिसर्च है उसमें थोड़ी सहायता मिल रही है। जो स्टॉक हम आपको सजेस्ट कर रहे हैं उन्हों पे आप अपनी एनालिसिस करें और देखें कि किस तरह से इनों के अंदर ब्रेकआउट होता है तो आप ट्रेड ले सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना दोस्तों, और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। और अगर आप हमारे फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ भी ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहां जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो दोस्तों, आज के swing trading के जो वीडियो है उसके अंदर हमारा जो पहला स्टॉक है उसका नाम है इंजीनियर्स इंडिया। देखिए, इस बार मैंने आपको इंजीनियर्स इंडिया के नाम के साथ में बता रहा हूँ, ठीक है। तो पहला स्टॉक हमारा हो गया इंजीनियर्स इंडिया और इसका जो भाव है वो अस्सी रुपये पाँच पैसे इसका फ्राइडे की क्लोजिंग प्राइस है। तो दोस्तों, इंजीनियर्स इंडिया का जो चार्ट हम देख रहे हैं वो डेली चार्ट देख रहे हैं। तो डेली चार्ट के ऊपर देखें हम तो ये साठ रुपये से लेके ये हंड्रेड रुपये की, सॉरी अस्सी रुपये की जर्नी दी। इसके बाद यहाँ पे अपने आप को होल्ड कर रहा है और एक पैटर्न बना रहा है, ठीक है। और इस पैटर्न को अगर हम ढंग से देखें तो हमें inverted head and shoulder pattern ये बनता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, ये हमारा शोल्डर हो गया, उसके बाद में ये हमारा हेड हो गया, इसके बाद में अगला शोल्डर हमारा ये बन गया। इस तरह से इंजीनियर्स इंडिया के अंदर inverted head and shoulder pattern बना है। अब आपको क्या करना है, इसके अंदर जो कल की हाई था, लगभग कल के हाई के निकलने के बाद में आप इसके अंदर एंट्री ले सकते हैं। बात करें दोस्तों टारगेट की, तो हमारा पहला टारगेट लगभग 84 के आसपास होगा ये वाला लेवल, और इसके बाद ये वाला लेवल भी अगर निकल जाता है तो जो नेक्स्ट टारगेट बनता है वो हमारा लगभग नब्बे रुपये के आसपास ये वाला लेवल बनता है। अगर इस चार्ट दिखाऊंगा आपको तो बहुत अच्छी तरह से ये देखा है आपको नजर आएगा कि हमारा रेक्टेंगल पैटर्न है, बॉक्स पैटर्न है। और ये देखिए क्या शानदार एक बॉक्स पैटर्न बना है इसके अंदर। लेकिन पहले वाले में ये सब हटा देता हूँ, ठीक है। ये रहा हमारा, तो एकदम रेजिस्टेंस के पॉइंट पे खड़ा है हमारा, और ये हमारा इसने एक बॉक्स बना लिया। तो अगर हम इसका टारगेट डिसाइड करें तो इसका टारगेट हमारे पास में लगभग सौ रुपये का निकल के आ रहा है। और अगर हम ई I L का देखें, जो सबसे बड़ा जो रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो भी हमारा ये वाला लेवल सौ रुपये के आसपास का निकल के आ रहा है। और stop loss की बात करें तो जो हमारा इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर के अंदर जो पहला वो सेकंड जो शोल्डर था वो हमारा इसके अंदर आप एसएल लेके चल सकते हैं, और वो एसएल बनेगा हमारा लगभग यहाँ से आप छिहत्तर सतहत्तर रुपये का ये वाला लेवल आप एसएल लेके चल सकते हैं। तो इसके अंदर बहुत छोटा एसएल है और टारगेट बड़ा है। सेकंड स्टॉक है दोस्तों हमारा एचडीएफसी बैंक। अगर एचडीएफसी बैंक के अगर पिछले हिस्ट्री को देखें तो आपको देख नजर आ रहा होगा कि एक अप ट्रेंड आएगा, एक अप ट्रेंड के बाद में कंसोलिडेशन होगा, उसके बाद फिर से एक अप ट्रेंड की शुरुआत होगी। देखिए ऐसा ही पैटर्न ये अप ट्रेंड रहा, अप ट्रेंड के बाद में एचडीएफसी बैंक ने यहाँ पे ये कंसोलिडेशन दिखाया और उसके बाद में यहाँ से बहुत तेजी से ऊपर गया था। अगर बात करें एचडीएफसी बैंक कुछ पैटर्न इस समय भी ऐसा ही बना रहा है और फिर से एक कंसोलिडेशन हो रहा है। तो ये हमारी एक जर्नी हो गई और इसके दौरान ये इसका कंसोलिडेशन हो गया, ठीक। और मुझे ऐसा लगता है कि अब इसके अंदर ब्रेकआउट होने वाला है। देखिए लगभग दो महीने होने जा रहे हैं, दो महीने से एचडीएफसी बैंक इसी रेंज के अंदर घूम रहा है। और सबसे बड़ी बात जो मुझे नजर आ रही है कि पिछले छह सात दिनों के अंदर देखिए कि एचडीएफसी बैंक कंटिन्यू इसी लेवल के आसपास ओपन हो रहा है, ठीक है। गिरावट जरूर आ रही है इसके अंदर, ओपन हमेशा इस 1440 के आसपास हो रहा है, उसके बाद डे के बंद होने तक वापस से नीचे आ जाता है। तो ये संकेत है कि इसके अंदर कहीं होना हो, बायर इसको यहाँ से नीचे जाने, नीचे जाने नहीं दे रहे हैं और इसको ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। अब दोस्तों जैसे हमारा ये लेवल निकल जाता है 1440 वाला या 1450 के ऊपर निकल जाएगा तो आप इसके अंदर खरीदारी कर सकते हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो आप एक काम करिए, वेट करिए यहाँ पे, और अगर 1350 या 1360 के आसपास इस लेवल के आसपास आता है तो आप यहाँ पे पुल बैक एंट्री लीजिए और सौ रुपये की, सौ रुपये की आपको profit होगा, सौ का profit आप चौदह सौ चालीस पचास पे आके बुक कर लीजिए, ठीक है। तो इस तरह से एचडीएफसी बैंक के अंदर भी आप ट्रेड ले सकते हैं। अगर ब्रेकआउट होता है तो बहुत अच्छी बात है, बहुत तेजी से स्टॉक वापस ऊपर की तरफ निकलेगा। तो दो स्टॉक हो चुके हैं हमारे। अगला स्टॉक है हमारे पास में ट्रेंट का, और इसकी क्लोजिंग प्राइस देखें तो छह सौ पचानवे रुपये था और कल के दिन में इसने फ्राइडे के दिन एक अच्छी बढ़त दिखाई। अगर हम यहाँ पे बात करें तो हमको यहाँ पे एक सिमेट्रिकल पैटर्न है, उसका यहाँ पे ब्रेकआउट इसके अंदर नजर आ रहा है। और यहाँ पे आपको मैं ट्रेंड लाइन बना के दिखाऊं तो आप देख सकते हैं सिमेट्रिकल, ये हमारा एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल रहा इसके अंदर, और एक ट्रेंड लाइन हम इधर से भी लेंगे, ठीक है। तो सिमेट्रिकल ट्रायंगल के इसने फ्राइडे के दिन इसको ब्रेकआउट कर दिया है। अब इसके अंदर आप इसके हाई निकलने के बाद सीधा सीधा समझें कि सात सौ रुपये का अगर, सात सौ रुपये के ऊपर अगर स्टॉक निकलता है तो आप इसके अंदर खरीदारी कर सकते हैं सिमेट्रिकल ट्रायंगल की। और पहला टारगेट की बात करें तो 730 के आसपास हो जाएगा और बड़ा टारगेट निकल के आएगा इसके अंदर 770 रुपये का, जो 10% निकल के आ रहा है, ठीक है। तो तीन स्टॉक हो चुके हैं हमारे पास में, इंजीनियर्स इंडिया, एचडीएफसी बैंक और ट्राइडेंट। और अंतिम स्टॉक, उसके बारे में और बात कर लेते हैं हम।
दोस्तों ट्राइटेंट के बारे में मैं stop loss वगैरह बताना भूल गया, तो ये बता देता हूँ मैं आपको। तो देखिए ट्राइटेंट के अंदर जो पिछले 100 दिन का मूविंग एवरेज है उसका हमारा ट्राइटेंट कंटिन्यू सपोर्ट लेते हुए चल रहा है। यहाँ पे सपोर्ट रहा, इसके बाद देखिए ये सपोर्ट, इसके बाद यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे ये फिर सपोर्ट रहा, इसके बाद यहाँ पे फिर से कंटिन्यू 100 दिन का जो मूविंग एवरेज है उसका सपोर्ट लेते हुए चल रहा है। देखिए दोस्तों यहाँ पे भी देखें 100 डे के मूविंग एवरेज के नीचे गया जरूर है, लेकिन क्लोजिंग वापस ऊपर हो गई है। ऐसे ही यहाँ पे वापस नीचे गया लेकिन क्लोजिंग जरूर ऊपर हो गई है। तो आपको इसके अंदर सीधा सीधा अगर 100 डे के नीचे क्लोजिंग हो जाती है तो आपको इसके अंदर बाहर निकल जाना, नहीं तो आप अपनी पोजीशन को होल्ड करिए। साथ में देखें तो रेजिस्टेंस जो हमारा 20 और 50 दिन की मूविंग एवरेज है ये कंटिन्यू यहाँ पे इसको एक रेजिस्टेंस दे रही थी इस जगह पे, ठीक है, और उसकी भी इस दोनों मूविंग एवरेज का ब्रेकआउट भी इसने इसी कैंडल के अंदर दे दिया है। तो सीधा सीधा आपके लिए जो stop loss निकल के आएगा वो छह सौ सत्तर रुपये, ये 100 दिन की जो मूविंग एवरेज की लाइन चल रही है ये हमारा इसके अंदर एसएल रहेगा। अंतिम स्टॉक है हमारे पास में वो है पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस का। देखिए पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस के पास में जो ये जो लेवल है 370-80 का, यही इसके लिए इस समय एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, ठीक है। और साथ में देखें तो आप देख सकते हो यहाँ पे कंटिन्यू पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस का स्टॉक इस लेवल को होल्ड करता हुए आ रहा है, और अगर यहाँ से ये इस लेवल को क्रॉस करता है तो मुझे लगता है दोस्तों ये बहुत तेजी से ये ऊपर जा सकता है। ये जो चार्ट देख रहे हैं हम, इसको देख रहे हैं हम डेली पे, और अगर मैं वीकली पे करूँ इस चार्ट को तो आपको देखिए कितना अच्छा दिखाई देगा ये पैटर्न कि बहुत टाइम से एक जगह पे कंसोलिडेशन हो रहा है, होल्ड कर रहा है, जो कैंडल बन रही है बहुत छोटी-छोटी कैंडल इसके अंदर बन रही है, ठीक है। और मैं इसके अंदर बोलिंजर बैंड भी लगाऊंगा तो नैरो रेंज नजर आएगी। तो दोस्तों जैसे ही मुझे लग रहा है कि ये वाला लेवल निकल जाएगा तो पीएनबी के अंदर आप एंट्री ले सकते हैं पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस का। और इसके अंदर जो एसएल रखना होगा वो साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास का आप इसके अंदर एसएल रख सकते हैं। टारगेट इसके अंदर दोस्तों बहुत बड़े निकल के आएंगे। इसको आप swing trading क्या, आप इसको पोजिशनल और थोड़े लॉन्ग टर्म के लिए भी लेके जा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैंने दोस्तों इसके अंदर लगा दिया बोलिंजर बैंड्स, और आप देखें इसने यहाँ पे भी एक बिल्कुल बोलिंजर बैंड एकदम नैरो रेंज के अंदर आ गया था। उस समय स्टॉक का भाव था इसका 230 के आसपास, और वहां से ये 380 के आसपास चला गया है। अब फिर से हमारा बोलिंजर बैंड बिल्कुल नैरो होता जा रहा है, आप देखिए यहाँ पे। और अगर ब्रेकआउट होता है ऊपर की तरफ, ठीक है, तो बहुत तेजी से हमारा पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस ऊपर की तरफ जाएगा। इसलिए आप इसको वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर लीजिए। अगर ब्रेकआउट होता है तो इसके अंदर आप अच्छा खासा रिटर्न बना सकते हैं, क्योंकि जो इसका इस समय रेजिस्टेंस का लेवल है वो 390 के 385 के आसपास आ रहा है। अगला रेजिस्टेंस का लेवल सीधा सीधा इसके लिए मैं बता रहा हूँ 570 से 80 निकल के आ रहा है।
इसलिए आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए भी पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस को लेके जा सकते हैं, लेकिन stop loss दोस्तों जरूर रखें। तो दोस्तों हमने इस वीडियो के अंदर चार स्टॉक के बारे में बात करी है, अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करिए, ब्रेकआउट होता है और stop loss जरूर रखें, उसके बाद ही आप इसके अंदर एंट्री लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। बाकी दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।